मूंढा पांडे थाना क्षेत्र में चोरों का आतंक जारी, किसान के घर की दीवार काटकर लाखों रुपए के पशु चुराकर चोर फरार। मूंढा पांडे में गुरुवार की रात को चोरों ने एक किसान के घर की दीवार में पीछे से कोमल काट कर कर लाखों रुपए के पशु चुराकर ले गए। जब सुबह किसान सलीम खां पुत्र वहीद खां निवासी मौलागढ़ अपने पशुओं को चारा डालने गए तो उन्हें एक भी पशु कमरे के अंदर दिखाई नहीं दिया। जब उन्होंने इधर उधर देखा तो पैरों तले की जमीन खिसक गई। दीवार में बड़ा सा कोमल लगा हुआ था, जिसमें से चोरों ने तीन पैसे एक कटरा, जिनकी कीमत किसान द्वारा तीन लाख रुपए से अधिक बताई है, चोर उन्हें कटे हुए कोमल के अंदर से ही लेकर फरार हो गए। चोरी हुए जानवरों की सूचना किसान ने पुलिस को दी, मगर थाना व चौकी पुलिस मौके पर नहीं पहुंची और किसान से ही कह दिया कि चोरी हुए जानवरों की तहरीर चौकी में आकर दे दो, जिसकी तहरीर किसान ने चौकी में अज्ञात चोरों के खिलाफ दी है। क्षेत्र में दर्जनों चोरी, लूट, डकैती की घटनाएं हो चुकी हैं, मगर अभी तक पुलिस द्वारा किसी भी घटना का खुलासा नहीं हो पाया है। मूंढा पांडे क्षेत्र में दहशत का माहौल बना हुआ है।
रात निकाल के ले गए यहाँ से।
हम्म?
भैंसी है।
कैसे निकाल के ले गए?
ये दीवार काटी है सामने से, दीवार काट के ले गए।
हम्म। किस जगह पर घर है ये?
ये यहाँ आया मौलागढ़ के करीब में ही मज़ार पे।
अच्छा, तो यहाँ कौन सोता है क्या रात को?
बाहर सो रहा था यहाँ पर।
कितने जानवर ले गए आपके?
तीन जानवर ले गए।
क्या कीमत के होंगे?
कीमत के करीबन पिछहत्तर अस्सी हज़ार रुपए की भैंस थी।
आपको किस टाइम मालूम पड़ा?
ये सुबह सहार में मालूम पड़ा है।